इनदोर के सामेर विधानसभा सीमीट पर मतयदान के बाद अब आंक लेर्ण और विश्लेशन का दोरजारी है कॉंग्रस प्रत्याशी प्रेमचन्ड गुर्डू मतयदान समाप्थि के बाद सामेर के सहरी क्षेतर में पहुँचे यहाँ प्रेम चंद गुड़ू ने सामयर की प्रयापवारियों से मुलाकात करने के साथ ही पार्टी कारेकर्ताओं से भी समवाद किया लिजियाना सम्वादाता अभिशेक मिश्रा से खास बाच्चीत में प्रेमचंद गुड़ू अपनी जीत का दावा तो करी रहे हैं साथी साथ एक अलगी अंदाज में बीजिवी प्रत्याशी तुलसिस सिलावट को जन्मदिन की बधाई भी दे रहे हैं मद्यप्रदेश के 28 सीटों के उपचुनाव में शामिल सावेर विधान सभा के सीट को सबसे अहम माना जा रहा है अब जब मद्दान का दौर पूरा हो चुका है तो इस सीट के प्रत्याशी भी गुणा भाग में जुड़ गए हैं इसलिए उन्होंने अपने ही अंदाज में पुरानी टीम के सदस्यों से भी मुलाकात की प्रेमचंद गुड़ू ने कहीं पान खाया तो कहीं केक काट कर अपने कारेकरताओं का जन्म दिन मनाया डीजयाना समादाता भीशेक मिश्रा से खास बातचीत में प्रेमचंद गुड़ू ने अपनी जीत का दावा किया है साथ ही बीजेपी प्रत्याशी तुसर सिलावट को उनके जन्म दिवस पर एक अलगी अंदाज में बधाई और संदेश भी दिया इस खास चर्चा में आप भी देखिए कि प्रेमचंद गुड़ू का अंदास और वह आधार जिसके बूते परवह चुनाओं में जीत का दावा कर रहे हैं सर परसो चुनाओं हो चुका है लगबख प्रक्रियापूरी संचालीत हो चुकी है कल आपने परिवार के साथ समय विताया आज वापस सामेर में अपने लोगों के बीच पहुचे जिया आज हम हमारे सब साथियों में हमारे बुरायन साथी नवा पेलवान की बिडिया की सा सबसें का बड़ा वातरबरन ने सबना रहा है कि यहां पे चल रहे हैं तो विसलेशन करें इसलेशन में हमको लग रहा है कि भारी यहां चुनाव जीतने जा रहे हैं एक आपका लंबा राजनेरी कानुबाव रहा है, चुनाव लड़ें, कई चुनाव लड़ें आपने, पहले के चुनाव और ये वाले चुनाव में आपको कितना अंतर दिखाई दिया क्योंकि केंपेइन का समय भी बड़ा लंबा रहा था यहां यह उप चुनाव था, यह उप चुनाव में लोगों का समझ जो है, आम चुनाव सरीकी नहीं थी, लोगों के विचार यह था कि हमारे साथ गद्दारी हुआ हुई है, और हमारे से कुछ न कुछ चोरी हो गया है, यह हमने जिसके प्रदी विस्वास वेक्ट किया, उसन ज्यादा आहत थे, जिन नोजानों को लग रहा था कि पहली बार वोड़ दिया और पहली बार हम ठखे गए, तो वो उत्ते घुस्से से उत्ती तागस से लगे वे ते जहां हमारे पास कोई डिवांड नी थी, कहीं भी किसी भी प्रकार की चीजिसे चुनाव माहम चुनाव पास थी, तो पहली बार देखने में आगी कोई प्रत्याशी दिनबर सिर्फ एक ही मददान केंदर पर रहा, आप पूरे समय तक्रीबन दस गंटे तक इंडेक्स कॉलेज के मददान केंदर पर रहे, वो एक क्या योजना थी, क्योंकि आप तमाम पोलिंग बूत थे, महाँ पर जाने की बजाए, आप एक ही जगे पर रहे, वो इस्ट्रेटेजी क्या सफल मानते हूं और क्या था उसके पीछे का मकसद? जहां, बीजेबी की सरकार प्रसाजन कलेक्टर ने मिलके ये योजना बनाई थी, रात तो रात अपत्ती का समय भी नहीं, वो दो पोलिंग बूत अचाने कोहां गोशिस कर दिये, चुनाओं की अचार सहीता चल रही थी, तो कोड से भी हमको इरात मिलने के उम्मीद नहीं थी, साड़े सोला सो वोट उसके बढ़ा दिये गए, फाइनल प्रकासन में कर दिये गए, जब आकरी तक हमरी स्ट्रेटेजी थी, बागी जेगे तो हमारे सब लोग तईयार थे, लड़ाई के लिए हमको मालुम था, एक जेगे भी फर्जी वोट नहीं कल पाएगा, लेकि पर रखी थी, स्केन करके, फोटो लगा के, स्केन करके, करीब सोला सो के करीब आईटी तरिया करेंगे, यह जानकारी अंदर से ही लोग हमको दे रहे थे, इस तरीके से बुला बुलाया जा रहा है, तो हम लोग लोग क्या बीजेपी वाले ही थे, मैं नहीं, चाहे वो नेटवर्क था, उसी अधार पे हम लोग ने चुना रोला, और आज आप कबलना करो, जो मेंबर पार्लेमेंट रहा हूं में, पारसद रहा हूं में, विधायक रहा हूं दोदो, एक मात्र एक पोलिंग भूत पे, दर्स गंडे नहीं सुबद चार बजे हुआ पोचिया था चार बजे सामको छे बजे तक, चकरीब में 14 घंटे है, और हमारे जिलागांगरे सद्दक्ष, सदासी यादो जी, हम दोनोंने दो पोलिंग समाल है, उसमें कोई ये प्रेमजन गुद्डू का चुना हूं, ये तो प्रिजात अंदर का चुना हूं था, इस वज़े थे मैं ने था अपने आप में, और आपको दिखेगा, कि जहां सतरा सो के करीब मद्दा था थे, उसमें पूरे आखरी के तीन घंटे है, मेरिका आप भी थे महां पे, तीन बजे से छे बजे के बीच में, बीस एक बोड़ी माज, हां माज, बीस बोड़ गिरे, इस से अंदाज कोटा बड़ा कई भी नहीं हुआ कि एक बोलिंग पे बेठा हूं 14 गंटे से नहीं कोई खाने की वेशस्ता नहीं कोई पीने की बिशे नहीं को तोड़ना, पिस भीजान को तोड़ के ख़तम करना चाहती है, अगले 10-15 सालों में कुछ चुना भी नहीं हो पाएंगे, यह व पूरी तरीके से पूरी मुस्तेजी से पूरी मुस्तेजी से पूरी तागत से यह कोई भी यहां पर कारेकरता आगरी तक यहां तक पूरी तरीके से यह खरचिला चुनाओ रहा लेकिन मेरे को कारेकरता के आपने दिखा कि का ओंगरेंस का एग भी कारेकरता इसमें कहीं निए पकड़ाय जो पक्राय सब बीजैपी के लोगर veinsए और उनको डर था कि हमा रहेंगे औसो आरे जारने जा रहे हैं जिनको डर होता है हगी है क्या ऀबागी सब्सक्रोप नहीं की । रिलोबह की पॉक्ड़ाई है जिनको डर था जामिता के इसलिए यह सब कुछ किया है tweaks एक भी इत्ती बत्तबी जी हैं प्रसासान ने हमारे कार्यकरता उन्हें सब ने सेहन करके भी इस चुनाओं में जहांबाजी से लड़ा है और यह चुनाओं हम अच्छे खासे मार्जिन से जीत रहे हैं तुलसी राम सिलावट जोतरादीती सिंद्या के खास सिपह सालार माने जाते हैं जब सरकार कॉंग्रेस की गिरी थी तब माना जाता है कि जो विरोधी कॉंग्रेस के बागी विदायक थी उन्हें लामबंद करने का काम उनी के पास में था तो ये सिट कॉंग्रेस के लियास से ज्यादा लोगों में आक्रोह से, इनका जो पोलींगे बाई जिते हैं, वहां 20% मधान प anche 20% तक जहां पर बीजे़ए जीती थी, वहां 50% से लिए 20% तक मधान उथनka उफ़ अंगरेश जीत रही है, वहां पर पर संटेज, चाहे एसी का ओ, हो चाहिए ओबीसी का हो चाहिए कलोधा समाज हो या खादी समाज हो उन सब परसेंटेज बढ़ा है आपने बिल्कुल सैलेंट तरीके से इस बार चुनाव लड़ा हमने देखा कि आपने बहुत जादा शोर शराब है नहीं क्या उसके पीछे भी क्या कोई योजना थी नहीं के घर में पिछले चार महा में पांस से छे भार चाहे बाबा महाकाल की सीवलिंग की माध्यम से हो चाहे प्रसादी वित्रण के नाम से हो चाहे वो सेनियू को का सम्मान हो जो हमारे सांवेर में भरी संक्या में थे चाहे सिक्षकों को सम्मान हो चाहे जो हमारे पूजा पूरी नहीं पड़ी पूराना आपका राजनीतिक इतिहास यहां से भी जुड़ा रहा है अगर आपकी अपेक्षा के अनुरूप यहां पर परिणाम आते हैं तो आपकी प्राथ्मिक्ता है क्या होगी साविर के लिए मैजी सरोच प्राथ्मिक्ता है यहां के भर्ष्ट लोग है उनको ठीक करने का उंड़ों ने यह चिंद्स के अंदर चात्रावास अच्छा समनना चीए हमारे ने एस्टी एस्टी के चुकि पूरा बेल्ट है वहाँ पे ट्राइबल बेल्ट में होस्टल बने और यहां का जो डेवर्प्मेंट के काम बहुत जो मेरे टाइम पे छूड़ गया तो उसके बाद कोई काम नहीं हुआ है सड़कों की बहुत बड़ी समस्या है सड़कों पे ध्यानी नहीं दियेगा है जो मेरे टेम पे बने ते वही काम हुए है कि बाद में सुमीत्रा महाजन जी ने जरूर करवा है कुछ लेकिन फिर भी जिस तरीकी की कनेक्टिविटी में आलोट में यह उद्जियन के अंदर कर जी थी वह कनेक्टिविटी यह गाओं की है नहीं वह कंप्लीट में वह कनेक्टिविटी से जोडने काम करूँगा जिससे कि हमारे किसान भाईयों को भी आने वावा जावई जिससे उनके फसल और यह सब चीजे आराम से मंडियों तक चली जाए और उसको जी हैं लेकिं जिस तरीके से उनने इस आखरी के चुनार जिस तरीके से अपने साथियों के साथ जिन लोगों ने 35-35 सालों के देख रहे हैं मैं समस्क्राइब इसा नहीं करते हैं तो उनकी जीवन की सबसे बड़ी गलती करेंगे आज अच्छा दिन है माफी मंग लेना चीए उनकी जनुतिन पे उन सभी सातियों से एक अंटीम सवाल गुडुबिया कि तमाम जो आंक्लन विश्लेशन की होंगे आपने बूतवार क्या आंक्लों के लिहाज से आपको नतीजे दिखाई दे रहे हैं बीजेपी दावा करने में कुछ भी दी मेरा जो है आंक्लन जो है मत्पेस के सीनियर ओफिसर से भी चर्चा अपने अंदाज में तो उत्ती सिलावन को जन्म दिवस की बधाई तो दी है साथी साथ दावा भी किया है कि मार्जिन साथ से आठ हजार की रह सकती है लेकिन जीती सीट पर कॉंग्रेस की होगी कांग्रेस प्रत्याशी प्रेमचंद गुड़ू ने गुरुवार को पूरा दिन सावेर में ही बिताया अब जीत का उंट किस करवड बैठेगा यह तो 10 नवंबर को ही पता चलेगा लेकिन इतना जरूर है कि कांग्रेस प्रत्याशी प्रेमचंद गुड़ू मत घणना से पहले आत्म विश्वास के साथ जीत का दावा कर रहे हैं ब्यूरो रिपोर्ट रिजियाना नियोस अंदौर